हेलो दोस्तों, yash tv पर आप सभी का दिल से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रतन इंडिया एंटरप्राइज की न्यूज़ के बारे में। तो रिसेंटली रतन इंडिया एंटरप्राइज ने न्यूज़ डाली थी कि ये रिवोल्ट मोटर्स को 100% अक्वायर करने वाली है और उसके बाद में स्टॉक का प्राइस ये बहुत तेज़ी से उछला था। तो पाँच दिनों पहले ये न्यूज़ आई थी हालांकि, और ये मैं अभी कवर कर रहा हूँ। तो स्टॉक का प्राइस तभी फोर्टी नाइन रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा था और ये न्यूज़ आते ही स्टॉक का प्राइस ये दस पंद्रह परसेंट जंप कर गया। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट फिफ्टी फाइव रुपीज़ के लेवल स्टॉक्स ने टच किए थे और अभी पाँच छः दिनों बाद वापस से स्टॉक का वही प्राइस हमें आता हुआ नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों इस स्टॉक के अंदर हमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, ये आज के वीडियो में हम जानेंगे। तो रतन इंडिया एंटरप्राइजेस के बारे में ऐसा बताया जा रहा है कि ये अगला इन्फो एज बन सकता है। इन्फो एज क्या है? इन्फो एज एक कंपनी है, नौकरी डॉट कॉम जिसे हम बोलते हैं, वो बहुत सारे न्यू एज स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट कर चुकी है और वहाँ पर से कंपनी ने अच्छा पैसा कमाया है। तो ऐसा कहा जा रहा है कि रतन इंडिया एंटरप्राइजेस ये उनसे भी ज़्यादा अग्रेसिवली स्टार्टअप्स के अंदर इन्वेस्ट कर रहा है और यहाँ पर ये इन्फो अगला इन्फो एज बन सकता है। तो वही आज हम जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो हम न्यूज़ पर नज़र डाल देते हैं। तो यहाँ पर रतन इंडिया एंटरप्राइजेस के पास से एक हमें डिस्क्लोजर मिला है, तो इनका ये प्रेस रिलीज है। रतन इंडिया एंटरप्राइजेस ने क्या कहा है? Rattan India Enterprises Limited to acquire hundred percent share holding into the electric motorcycle company Revolt Motors. तो यहाँ पर ऐसा नहीं लिखा है कि रतन इंडिया ने अक्वायर कर लिया है, यहाँ पर लिखा है कि वो अक्वायर करने वाले हैं, इसलिए यहाँ पर ये टू अक्वायर लिखा है। तो दोस्तों न्यूज़ को बारीकी से पढ़ने की ज़रूरत है। यहाँ पर कंपनी ने अभी तक अक्वायर नहीं किया है, लेकिन उन्होंने ऐसा बताया कि हम आगे चलकर अक्वायर करने वाले हैं हंड्रेड परसेंट स्टेक। और यहाँ पर रतन इंडिया एंटरप्राइजेस की हम बात करें तो ये इन्होंने इस कंपनी के अंदर अराउंड 2019 में इन्वेस्ट किया था। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले ये जान लेते हैं कि रिवोल्ट मोटर्स क्या है। रिवोल्ट मोटर्स ये एक ईवी स्टार्टअप है जो इलेक्ट्रिक मोटर बाइक्स बनाता है और यहाँ पर ये इंडियन मार्केट में अपनी बाइक सेल करता है। इंडियन मार्केट में आपको बता दूं, इंडियन ईवी मार्केट ये मेजरली ईवी स्कूटर से डोमिनेट हुआ है और ईवी बाइक्स के लिए यहाँ पर मार्केट बहुत ही छोटा है। तो इस छोटे मार्केट के अंदर अभी ये एट द सनराइज बैठे हैं और यहाँ पर ये क्लेम कर रहे हैं कि ये इंडियन ईवी मार्केट को डिसरप्ट कर सकते हैं। सो दोस्तों रिवोल्ट मोटर्स ये इलेक्ट्रिक मोबिलिटी कंपनी है जिसके फाउंडर ये माइक्रोमैक्स के को फाउंडर रहे हैं। राहुल शर्मा जो है ये इन्होंने रिवोल्ट मोटर्स को सेटअप किया है जो पहले माइक्रोमैक्स के लिए काम कर चुके हैं और अभी इन्होंने ये टू व्हीलर बाइक्स का ये स्टार्टअप शुरू किया है जिसका अपना खुद का मोबाइल ऐप है, प्लस ये स्वैपेबल बैटरीज भी प्रोवाइड कर रहे हैं। और अभी ये एक्विजिशन में जा रहे हैं तो रतन इंडिया एंटरप्राइजेस इस स्टार्टअप को अक्वायर करने जा रहा है। तो रतन इंडिया एंटरप्राइजेस ये ऑलरेडी रिवोल्ट मोटर्स के अंदर अराउंड 33.388% ओन करता है और यहाँ पर ये आगे इस कंपनी, इन्होंने उस टाइम पर ऐसा एक्विजिशन किया था कि उन्होंने बताया था कि आगे चलकर हम इस कंपनी को पूरी तरह से भी अक्वायर कर सकते हैं या फिर हमारी शेयर होल्डिंग बढ़ा सकते हैं। और वही जो राइट है वो अभी एक्सरसाइज करने की बारी आ गई है रतन इंडिया की और वो कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों रतन इंडिया एंटरप्राइजेस के और भी बहुत सारे बिजनेसेस है। सबसे पहला है कोको ब्लू रिटेल लिमिटेड। तो ये ऑनलाइन सेलर है, अमेजॉन के ऊपर ये one of the biggest seller है और यहाँ पर ये जो ऑनलाइन ब्रांड्स होते हैं उन्हें एनहांस करने में मदद करता है। तो यहाँ पर तो यहाँ पर मैं आपको अगर एग्जांपल दूँ तो क्लाउड टेल आपको पता होगा, ये अमेजॉन एंड इन्फोसिस के बीच में एक जॉइंट वेंचर था जो सबसे बड़ा सेलर था तभी वो टाइम पर, और इस कंपनी को अमेजॉन ने फुल्ली अक्वायर कर लिया और बंद कर दिया। तो क्लाउड टेल जैसा काम ही कोको ब्लू रिटेल करता है। अगर आप अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से कोई प्रोडक्ट्स ऑर्डर करते हो तो आपके जो ऑर्डर पे सेलर का नाम है वो कोको ब्लू रिटेल होगा, अगर आपने कभी नोटिस किया होगा तो। तो कोको ब्लू रिटेल ये काम करता है। उसके बाद में है यहाँ पर इनका एक रिवोल्ट, तो रिवोल्ट मैंने आपको पहले ही बता दिया है, ये ईवी मोबिलिटी है। उस पर बाद में बैंक से, तो ये इनका फिनटेक प्लेटफॉर्म है जो हैजल फ्री सर्विसेज प्रोवाइड करता है, फाइनेंशियल प्रोडक्ट सेल करते हैं ये, जैसे कि डिजिटल इंश्योरेंस, डिजिटल पेमेंट्स, और यहाँ पर इनके इतने सारे ब्रांड्स के साथ इन्होंने टाई अप भी किया है, जिसमें मेन ब्रांड्स कौन से हैं, Bajaj Finserv, Axis Bank, Muthoot Finance, Yes Bank, ये सारे बड़े ब्रांड्स हैं। बाकी छोटे-छोटे ब्रांड से भी इन्होंने टाई अप किया है। नेक्स्ट है neo sky, neo sky, T S and Matternet, ये ड्रोन टेक्नोलॉजी कंपनीज है। तो ये फुल्ली ओन करते हैं इस कंपनी को, इन कंपनीज को। नियो स्काई ये ड्रोन सॉल्यूशंस प्रोवाइड करता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये बहुत सारे ड्रोन सर्विसेज प्रोवाइड करता है into the drone logistics, mining और बहुत सारी सर्विसेज है जिसके बारे में मैं अभी डीप में नहीं जाना चाहता। तो ये है इनके बिजनेसेस अलग-अलग, और ये सारे जो बिजनेसेस है ये इंटरलिंक्ड नहीं है, यानी ये एक दूसरे को सर्विसेज नहीं प्रोवाइड करते। ये मुझे अलग पॉइंट लगा। और बहुत सारे बिजनेसेस ऐसे हैं जिन्हें रतन इंडिया एंटरप्राइजेस के 100% ओन करता है। तो 100% ओन करना अलग बात है और 10 या 15% स्टेक ओन करना अलग बात है जो इन्फो एज करता है। तो ये मुझे थोड़ा डिफरेंट लगा दोनों में। रतन इंडिया एंटरप्राइजेस ये कंपनीज को 100% ओन करने में बिलीव करता है, और वही दूसरी जगह इन्फो एज जो है ये कंपनीज का पार्ट पार्शियल स्टेक ओन करना पसंद करता है। वो कंपनी का कंपनी को रन नहीं करना चाहते, बस उस कंपनी में इन्वेस्ट करके उसका पैसा कमाना चाहते हैं। तो ये थोड़ा मुझे डिफरेंशिएटर लगा इन दोनों कंपनीज में। और इन्फो एज को हम बोल सकते हैं कि इन्फो एज बहुत ही सक्सेसफुली अपना बिजनेस कर रहा है। आगे दोस्तों हम बात करते हैं रतन इंडिया एंटरप्राइजेस के बुक्स की। तो यहाँ पर रतन इंडिया के बुक्स बहुत ही मुझे बैड लगे। यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनी का मार्केट कैपिटल ये 6,800 करोड़ रुपीस का है, यानी ये कि मिड कैप कंपनी है। स्टॉक का प्राइस अभी पचास रुपये के आसपास चल रहा है। पी रेशो की बात करें तो पी रेशो ये 20 का है एंड इंडस्ट्री पी रेशो ये 30 का चल रहा है। बुक वैल्यू की बात करें तो बुक वैल्यू ये केवल पाँच रुपये की है और स्टॉक अभी टेन एक्स बुक वैल्यू पर ट्रेड कर रहा है almost. Return on capital employed ये काफ़ी लो है, बिलो एवरेज है थ्री परसेंट का, एंड रिटर्न ऑन इक्विटी ये काफ़ी ज़्यादा लो है एट three point one nine percent का। तो यहाँ पर कंपनी ने इक्विटी बहुत ज़्यादा रेज की है। अगर आपने कंपनी की बैलेंस शीट देखी होगी तो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, टू सेवेंटी सिक्स करोड़ रुपीज़ की इक्विटी कंपनी ने रेज करी है। वही जगह पे अगर आप इन्फो एज की बैलेंस शीट देखो तो इन्फो एज ने केवल वन ट्वेंटी नाइन करोड़ रुपीज़ का इक्विटी रेज किया है और यहाँ पर रतन इंडिया ने बहुत ज़्यादा कर लिया है। उसके बाद में रिजर्व्स एंड सरप्लस, तो reserves and surplus four hundred crore rupees के है, वो ठीक है। बोरोइंग्स यहाँ पर कंपनी की बड़ी है at one, one fifty एट करोड़ रुपीज़। तो इससे पहले रतन इंडिया एंटरप्राइजेज जो है ये एक होल्डिंग कंपनी थी। इस कंपनी का नाम रतन इंफ्रा था पहले, जो चेंज करके इन्होंने रतन इंडिया एंटरप्राइजेस कर दिया। तो यहाँ पर as such Ratan India enterprises का पहला, पहले कोई बिजनेस नहीं था। अभी इन्होंने बहुत सारे न्यू एज बिजनेसेस में इन्वेस्ट किया है और एक्चुअली बहुत सारे बिजनेसेस को इन्होंने हंड्रेड परसेंट अक्वायर कर लिया है। तो इन बिजनेसेस में भी रतन इंडिया एंटरप्राइजेस की ही मैनेजमेंट बैठती है। पहले पार्शियली ये ओन करते थे इन बिजनेसेस को, लेकिन अभी बहुत सारे बिजनेसेस ये हंड्रेड परसेंट ओन करते हैं और ये इन्हें ही रन करते हैं। और इन सारे बिजनेसेस की प्रॉफिटेबिलिटी अगर आप देखो तो इनके बिजनेसेस में प्रॉफिटेबिलिटी ये काफ़ी लो है। यहाँ पर इनकी सेल्स नंबर्स देखो तो सेल्स नंबर्स ये केवल फोर्टीन करोड़ रुपीज़ है। अदर इनकम से इन्होंने कहीं से five hundred and seventy nine crore rupees कमाए हैं। तो इसका हमें डिटेल में देखना चाहिए कि इन्होंने कहाँ से ये पैसे कमाए, क्या प्रॉपर्टी बेची है या फिर क्या एसेट्स इन्होंने सेल किए है, उसमें से इन्होंने शायद पैसे कमाए हो सकते हैं। और यहाँ पर नेट प्रॉफिट्स की बात करें तो ये 554 करोड़ रुपीज़ है, ये जो अदर इनकम से है। तो कंपनी ने अपने एक्चुअल बिजनेस से कोई पैसा नहीं कमाया है। एक्चुअली कंपनी का कोई बिजनेस है ही नहीं। कंपनी जो बाहर की दूसरी कंपनीज है, न्यू एज स्टार्टअप्स है, उसके अंदर कंपनी इन्वेस्ट कर चुकी है पैसा और वहीं से कंपनी के प्रॉफिट्स एंड लॉसेज होते हैं। प्रॉफिट्स कब होंगे? जब कंपनी अपने शेयर्स बेचेगी तभी शायद कंपनी को प्रॉफिट्स होंगे। सो दोस्तों, रतन इंडिया एंटरप्राइजेस के बारे में मुझे दो हज़ार पंद्रह तो दोस्तों यहाँ पर रतन इंडिया एंटरप्राइजेस के बारे में मैंने 2018 में कुछ रिसर्च करी थी, तभी मुझे रियलाइज़ हुआ था कि रतन इंडिया एंटरप्राइज में पहले इस कंपनी का नाम रतन इंफ्रा था। तो इस कंपनी में प्रमोटर बाइंग हुई थी एट 2015 और 2018 में प्रमोटर बाइंग थी। इससे पहले रतन जो प्रमोटर्स है रतन इंडिया में वो केवल 42% के थे, लेकिन अचानक से इसमें प्रमोटर बाइंग हुई थी ये स्टॉक के अंदर, तभी से यहाँ पर इसमें हलचल शुरू हो गई थी। और 2019-20 में इनके एक्विजिशन शुरू हो गए और बाद में कंपनी ने अनाउंस कर दिया कि इन्होंने ईवी के अंदर भी इन्वेस्ट किया है और उसके बाद में स्टॉक का प्राइस ये बहुत ज़्यादा बढ़ा। तो तभी वो टाइम पर स्टॉक ये एक दो रुपये के लेवल पर ट्रेड कर रहा था 2016 से लेकर 18 तक, और उसके बाद में अचानक से इसमें बूम आ गया। तो ये स्टॉक के अंदर मैंने छः रुपये के लेवल पर शेयर्स बाय किए थे, बहुत ज़्यादा नहीं बाय किए थे, केवल सौ शेयर्स बाय किए थे पाँच छः रुपये पर। और उसके बाद में ये स्टॉक मार्च 2020 में एक रुपये के लेवल पर आ गया था, तो वो भी मैंने इसमें देखा है। और उसके बाद में जब ही ये स्टॉक और उसके बाद में जैसे ही ये स्टॉक के बारे में न्यूज़ आने लग गई, स्टॉक का प्राइस ये थर्टी रुपीज़ और उसके बाद में अभी फिफ्टी रुपीज़ पर आ गया है। अभी पिछले एक डेढ़ साल से ये स्टॉक का प्राइस वही का वही ट्रेड कर रहा है, ज़्यादा ऊपर नहीं गया है। तो यहाँ पर ये कंपनी ने बहुत सारे न्यू एज बिजनेसेस में इन्वेस्ट किया है, वो कि अच्छी बात है। और यहाँ पर आगे चलकर कंपनी में हमें ग्रोथ देखने मिल सकती है, लेकिन जब तक कंपनी अपनी बैलेंस शीट्स को इम्प्रूव नहीं कर लेती तब तक आपको यहाँ पर थोड़ा कॉशियस रहने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर कंपनी कुछ कैश फ्लो जनरेट नहीं कर रही, पैसा नहीं बना रही, लेकिन यहाँ पर इन्वेस्टर्स ही आते जा रहे हैं।
तो यहाँ पर कंपनी में इन्वेस्टर्स ये पैसा लगा रहे हैं ये सोच में कि आगे चलकर ये जो न्यू एज बिजनेसेस ये बूम करेंगे और यहाँ पर रतन इंडिया एंटरप्राइजेस को प्रॉफिट मिल सकता है और इसीलिए ये इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं। लेकिन अगर फ्यूचर में प्रॉफिट नहीं होता है तो सबसे पहले बाहर निकलने वाले भी ये बड़े इन्वेस्टर्स होंगे और आपका पैसा इसमें अटक सकता है। तो यहाँ पर मेरे ओपिनियन में दोस्तों Ratan India enterprises and Info Edge के बीच में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। इन्फो एज यहाँ पर सिस्टमेटिकली अपना अपने कैश फ्लोज यूज़ करता है और यहाँ पर अच्छे अच्छे बिजनेसेस में इन्वेस्ट करता है और ये ऑलरेडी बहुत सारी कंपनीज में पैसा कमा चुके हैं। नौकरी डॉट कॉम हो गया, बाद में शादी डॉट कॉम, जीवन साथी डॉट कॉम, ऐसे बहुत सारी कंपनीज में इन्होंने इन्वेस्ट किया है और यहाँ पर इनकी इन्वेस्टमेंट्स ये काफ़ी अच्छा करी है। और वही दूसरी जगह रतन इंडिया एंटरप्राइजेस के जो बिजनेसेस है, एक ही नामचीन बिजनेस है रिवोल्ट मोटर्स, और उसके अलावा बाकी सारे बिजनेसेस ये काफ़ी ज़्यादा छोटे साइज़ के हैं। तो दोस्तों मेरे ओपिनियन में अगर आपको रतन इंडिया एंटरप्राइजेस में इन्वेस्ट करना है, रिस्क लेनी ही है, तो बहुत छोटी रिस्क लीजिए शुरुआत में। जैसे जैसे कंपनी में अगर अच्छी आगे चलकर इंप्रूवमेंट आती है तो आप अपनी investment बढ़ा सकते हो। लेकिन फ़िलहाल के लिए कंपनी की जो फाइनेंशियल पोजीशन है ये मुझे सेटिस्फैक्ट्री नहीं लग रही है, तो मैं तो इसमें इन्वेस्ट नहीं करूँगा। और मैंने जो पाँच छः रुपये के लेवल पर शेयर्स लिए थे वो मैंने दस रुपये के लेवल पर बेच दिए और उसके बाद में स्टॉक का प्राइस ये पचास रुपये हो चुका है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इस वीडियो में से कुछ ना कुछ लॉजिकल बातें आपको सीखने ज़रूर मिली होगी। अगर सीखने मिली है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आप ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हो स्टॉक मार्केट के बारे में तो मेरे यूट्यूब चैनल yash tv को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और मुझे आप अभी फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हो।